हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-06 कर रहे हैं, जिसके अंदर में हमने एक टॉपिक का सीरीज स्टार्ट किया है, जिसके अंदर में टोटल 15 से 20 टॉपिक्स हैं और इन सारे टॉपिक्स को लास्ट 10 साल के क्वेश्चन पेपर में से लिया गया है। आज की इस वीडियो के अंदर में हम टॉपिक नंबर 3 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम पढ़ेंगे 1871 का क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट क्या था उसके बारे में, उसका परिणाम क्या निकला, उसका प्रभाव क्या रहा, उसका स्वरूप किस प्रकार का था, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। कई बार इस क्वेश्चन को आपराधिक जनजाति अधिनियम के तौर पे भी पूछा जाता है कि क्या है, इसको बताइए। दोनों सेम ही है, बस एक हिंदी में है और एक इंग्लिश में, आप थोड़ा सा ये समझ के चलिएगा, ठीक है, समझ में आता है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक। टॉपिक इंपॉर्टेंट और अक्सर Exam में पूछा भी गया है दोस्तों, ठीक है, तो थोड़ा ध्यान से करिएगा। अगर कहीं पे कुछ कंफ्यूजन रहता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे Join करके डायरेक्टली पूछ सकते हैं। दोस्तों, जब मैं बात कर रहा हूँ क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट के बारे में 1871, जिसका शुरुआत हुआ 1871 में, तो क्या होता है कि अंग्रेजी सरकार के मन में कुछ चीज़ें थी पहले से ही बनी हुई थी। ब्राह्मण कर्मचारियों को छोड़ के, जो भी ब्राह्मण कर्मचारी हुआ करते थे उनके वहाँ पे काम करने वाले, उनको छोड़कर वो बाकी कोई भी खाना बदोश हो, ठीक है, घूमतू लोग हो, उनको वो संदेह की नज़र से देखते थे और शक की नज़र से देखते थे कि ये गलत है, ठीक है, वो अपराधी है, ऐसा माना जाता था, ठीक है। इसका रीज़न क्या रहा, इसको इस तरह से मानने का एक रीज़न ये रहता है कि चेचारे करके ना एक, एक विचारक आते हैं जिन्होंने एक अपना आधारणा रखी थी, ठीक है, एक लॉजिक रखा था, चेचारे नाम था उनका, ठीक है, चेचारे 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 ने एक आधारणा रखी थी। आधारणा क्या थी कि अगर कोई भी बंदा अपराधी है तो वंशानुगत अपराधी बनता है। अगर मैं अपराधी हूँ तो जो मेरा आने वाला बच्चा होगा वो भी अपराधी मानसिकता का होगा, ये उनका मानना था, ठीक है। मतलब एक अगर समुदाय, एक समुदाय के कुछ लोगों ने अगर अपराध किया तो उसके बाकी समुदाय को भी आपराधिक नज़र से ही देखा जाता है। आज के समय में जिस हम विश्व में रहते हैं उस विश्व के अंदर में मोमडन समुदाय को ऑलमोस्ट इसी नज़र से कई बार लोग देखते हैं, क्योंकि कुछ लोग इसमें गलत हैं, ठीक है। और हर समूह में, हर जाति, हर व्यवस्था के अंदर में कुछ लोग गलत होते हैं और कुछ लोगों के कारण से पूरे लोगों को टारगेट किया जाता है, ठीक है। आप भी देखते होगे अपने आसपास में, न्यूज़ में सुनते होगे अक्सर। तो ये एक रीज़न यहाँ पे देखा जाता है जिससे चेचारे ने यहाँ पे बोला था, ठीक है। और इसी को आधार बनाकर जो ब्रिटिश लोग थे उन्होंने जो घूमते होते थे, खाना बदोश होते थे, जनजातीय जो होते थे, जो जंगलों में रहते थे, उनके ऊपर में पाबंदियाँ लगाना शुरू किया, उनको क्रिमिनल एक्ट के तहत लाया गया, ठीक है। इसके तहत इसका एक रीज़न क्या रहता है, ये भी अगर मैं बात करूँ कि इसका रीज़न क्या था, क्यों इस तरह से किया जाने लगा, तो इसका रीज़न ये रहता है कि जो दोआब के क्षेत्र थे, ठीक है, जो दक्षिण भारत दोआब के क्षेत्र थे, वहाँ पे क्या देखा गया, जो नदियों के किनारे के क्षेत्र होते थे, जंगलों के आसपास में, वहाँ पे अक्सर लूटपाट जैसी घटनाएं होती थी। ब्रिटिश अधिकारियों के साथ में, अलग अलग लोगों के साथ में लूटपाट जैसी घटनाएं होती थी और इन सब लूटपाट में अलग अलग तरह की जनजातियां शामिल होती थी। जनजातियां कौन कौन सी होती थी, जैसे बाबेरिया जनजाति हो गई, ठीक है, सांसी हो गई, कंजड़े हो गए, ठीक है। तो इस तरह से अलग अलग जो छोटी छोटी जनजातियां होती थी वो शामिल उसमें पाई जाती थी, ठीक है, जिसके कारण से ब्रिटिश अधिकारियों को अक्सर नुकसान होता था और ये एक कारण बनता है जिनके जिसके कारण से इनके ऊपर कदम उठाया जाता है।
ठीक है, उसी तरह से मैं बात करूँ तो कंजड़ और सांसी जैसे जो लोग होते थे उसको भी इसके अंदर में सम्मिलित किया गया कि ये भी इसी तरह के जनजाति हैं जो आपराधिक श्रेणी में आते हैं। अगर कई बार क्या होता था, थाने का कांस्टेबल या थानेदार किसी गांव में जाता था तो उसका जो सुरक्षा का प्रबंध होता था वो मुखिया करता था। सोचो एक पुलिस वाला जा रहा है, उसकी सुरक्षा का प्रबंध मुखिया करता था। क्यों? क्योंकि उस गांव में या उस इलाके में कहीं ना कहीं वो जनजातीय लोग रहते थे, तो जनजातीय लोगों के मन में वो पुलिस के प्रति में जो थोड़ा सा वो होगा, ठीक है, जिसके कारण से उनके ऊपर वो हमला करते थे, या फिर पुलिस के मन में ही उनके प्रति डर होगा, तो वो पहले से ही एक मानसिकता बनी हुई थी जिसके कारण से सारी चीज़ें होती थी। तो अंग्रेजों द्वारा जो गांव का मुखिया होता था उसको अपॉइंट किया जाता था कि आप इसकी सुरक्षा करोगे, और उन्हीं के द्वारा जो भी सूचना मिल लेना होता था कि यार ये कहाँ पर है, ये जनजाति किधर है, क्या नहीं है, तो वो भी सूचना वो गांव के मुखिया ही दिया करते थे, उसके हिसाब से फिर कदम उठाया जाता था। ठीक है, ये पूर्वाग्रह है एक तरह का, मान के चल सकते हो कि पहले इस तरह की स्थिति रही जिसके कारण से ये कानून लाया गया। अभी कानून पे हम पहुंचे नहीं कि क्यों लाया गया, कानून के अंदर में क्या है, अभी मैं सिर्फ कंडीशंस बता रहा हूँ आपको कि क्या क्या चीज़ें थी जिसके कारण से अंग्रेजों ने कानून लाया। यहाँ पे कहते हैं कि उन पर दृष्टि रखी जाने लगी, जो अंग्रेज होते थे उन पर क्या करते थे, दृष्टि रखते थे कि यार एक जगह से दूसरी जगह किधर जा रहे हैं, ठीक है, क्या कर रहे हैं। साथ साथ में उनका उसको वश में करने की कोशिश किया जाने लगा, उसको कंट्रोल करने की कोशिश करने लगे कि अपने हिसाब से चलाया जा सके। जो आम इंसान है अगर हम उसको कह रहे हैं बैठ जाओ तो बैठ रहा है, ठीक है, इधर जाओ उधर जाओ, मार पीट रहे हैं, वो सब कुछ झेल रहा है, तो उस हिसाब से उसको भी झेलना चाहते थे, करना चाहते थे, पर वो उसके कंट्रोल में नहीं आ रहा था। ठीक है, उनका शिकार करना, उनके ऊपर ज़बरदस्ती पाबंदी लगाना, उनको मारना पीटना, इस तरह की चीज़ें की जाने लगी, जिसके कारण से ये क्रिमिनल एक्ट बाद में लाया जाने लगा। ठीक है, अगर हम किसी भी समुदाय, किसी भी जाति, किसी भी जानवर को भी अगर हम ज़्यादा दबाएंगे ना, तो वो एक पल ऐसा आ जाता है कि वो आपके ऊपर हमला कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर भी कई जगह जो भारतीय इतिहासकार हैं उन्होंने इसके ऊपर में बोला है। ठीक है, तो यहाँ पे ये समझ सकते हैं हम यहाँ पे। अब हम मैं बात करूँ कि इस आपराधिक कानून के अंदर में क्या था, तो इसको कहते हैं, इस कानून को पूरा कहा जाए तो आपराधिक अथवा अपराधी जीवी, अपराधी अथवा अपराधी जीवी जनजाति अधिनियम 1871 के रूप में इसको रखा गया। ठीक है, ये जो इस कानून का जो इंस्पिरेशन था वो ब्रिटेन से ही लिया गया था। ब्रिटेन के अंदर में भी इस तरह का एक कानून लाया गया था जिसके कानून को हम कहते हैं हैबिचुअल क्रिमिनल एक्ट कहा गया। ठीक है, उस कानून के तहत क्या होता था, जो भी मजदूर वर्ग था ब्रिटेन के अंदर में, उसको सुधारने के लिए, अगर वो गलत संगत ना पकड़े, गलत तरह का कार्य ना करे, ठीक है, अच्छे से कार्य करे, उसके लिए ये हैबिचुअल क्रिमिनल एक्ट लाया गया था ब्रिटेन के अंदर में। और उसी को पालन करते हुए, उसी को कॉपी पेस्ट करते हुए यहाँ पर क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट 1871 लागू किया गया था। ठीक है, समझ में आता है। इसके अंदर में हुआ क्या क्या, इसके अंदर में मैं बात करूं तो समस्त जनजातियों और कबीलों को एक पंजीकरण किया गया, जो भी सदस्य लोग थे ना उनका पंजीकरण किया गया, रजिस्ट्रेशन किया गया एक तरह से, और ऑलमोस्ट डेढ़ सौ से ज़्यादा जनजातियों को उस श्रेणी में डाला गया कि आपराधिक श्रेणी के हैं, इसके अंदर में अपराध ये कर सकते हैं।
और जो भी अपराधी जनजाति होती थी उनको स्वरूप को सूचित किया गया, ठीक है, उनको चिन्हित किया गया कि ये सारे जनजाति क्या हैं, आपराधिक श्रेणी के हैं। उनको ऊपर मतलब अधिसूचना जारी की जाती थी कि अगर कुछ भी होता है तो आप इसके जिम्मेदार हो गए, अधिसूचना जारी की जाती थी। जिस गांव में रहते थे गांव के सरपंच मुखिया जो होते थे उनको आगे अपडेट देना होता था कि हाँ ये चीज़ें ऐसी चल रही हैं। साथ साथ में क्या होता था, पंजीकृत जो सदस्य होते थे उनको थाने में जाकर अपना हर महीने या जो भी होता था अपना पता, एड्रेस, नाम, अपने परिवार का विवरण देना होता था, सदस्यों की संख्या का विवरण देना होता था कि इस तरह से चीज़ें चल रही हैं। ठीक है, समझ में आता है। आगे अगर कोई भी व्यक्ति बाहर जा रहा है, कहीं जा रहा है, कहीं आ रहा है, तो उसके ऊपर में भी वहाँ पे कार्रवाई की जाती थी। आपराधिक अधिनियम के तहत में ऑलमोस्ट डेढ़ सौ जनजातियों को इसके अंदर में शामिल किया गया, डेढ़ सौ अलग अलग तरह के समुदायों को इसके अंदर में ऐड किया गया। साथ साथ में औपनिवेशिक राज्य में क्या हुआ, चुने हुए सदस्य जो भी ये जो मतलब चुने हुए सदस्य होते थे उनका जन्मजात मतलब आपराधिक गुण है ऐसा माना जाता था। मतलब औपनिवेशिक राज्य के अंदर में ये माइंडसेट बन गया कि जो भी जनजातीय हैं, ठीक है, वो क्या है, चुने हुए अपराधी हैं, ठीक है, उनके मतलब पास्ट में उन्होंने अपराध किया है तो वो जन्मजात अपराधी होंगे, अगर उनका बच्चा भी पैदा होगा तो वो भी अपराधी ही बनेगा, ये ऐसा माइंडसेट था। साथ साथ में उनके पास अधिकार नहीं होता था कि वो न्यायालय में अपील कर सके इसके खिलाफ में कि अगर हमारे साथ न्याय अन्याय हो रहा है तो हम इसको लेकर कोर्ट पहुंच जाएं, ऐसा करके उनको अधिकार नहीं दिया गया था। ठीक है, इससे पहले की जो स्थिति थी वो कारण बनती है इस एक्ट को लाने के लिए जो अंग्रेजों ने बताई कि मेनली रीज़न क्या बनता है, तो बावरिया जैसे जो बावरिया लुटेरिया जैसे जो जनजाति थे, ठीक है, वो एक लुटेरे समुदाय से बिलोंग करते थे, ठीक है, वो अक्सर दोआब के क्षेत्र में लूटपाट जैसी घटनाएं होती थी, मृत्यु मतलब हत्या जैसी घटनाएं होती थी, जिसका कारण बनता है और इन कारण से ये कानून को लाया जाता है अठारह सौ इकहत्तर का क्रिमिनल एक्ट। इसके बाद में मैं बात करूं तो जहां पे ये जनजातीय निवास करती थी उस तरह की जगहों पे मतलब सूचना के लिए अलग अलग तरह के लोगों को अपॉइंट किया जाता था, उन पे नज़र रखा जाता था, ठीक है, कि ये किस जगह से किस जगह जा रही हैं। और अंग्रेज़ों के साथ में या फिर नॉर्मली बेर चलता था इनका, बहुत ज़्यादा दुश्मनी चलता था, ये भी एक कारण बनता है। और इन सभी कारण का रीज़न क्या था, तो जैसे नॉर्मली जितनी भी जनजाति होती थी जंगलों में रहती थी, वन में रहती थी, तो अंग्रेजों ने क्या किया, एक वन अधिनियम लाया था, ठीक है। वन अधिनियम में वो जंगलों को काटने लगे। अभी अगला टॉपिक जो टॉपिक नंबर फोर पढ़ाऊंगा मैं, उसके अंदर में मैं वन अधिनियम ही पढ़ाने वाला हूं, तो वो आप समझ सकते हो वहां पर। तो ये कानून लाने का रीज़न क्यों रहा और इस तरह से क्यों बिहेव करते थे जो जनजाति थे, तो उसका रीज़न ये रहा कि अंग्रेजों ने एक वन अधिनियम लाया। वन अधिनियम के अंदर में क्या हुआ कि वो जंगलों को काटने लगे, ठीक है, जंगलों का पूरा रख रखाव जो पूरा चीज़ होता था उनके पास चला गया, और जो जनजाति जितने भी समुदाय हैं, आदिवासी जनजाति जितने भी, वो सारे जंगलों में ही रहते थे, उनका पूरा घर बसर जंगलों में ही होता था। अंग्रेज अब चाहते थे कि वो सारे जंगल से निकलकर बाहर आके अच्छे माहौल में रहें, वो पॉसिबल नहीं हो पा रहा था, ठीक है, इसके कारण से आपस में ये टकराव होता था, ठीक है। आपने कई सारी मूवी भी देखी होगी इसके बेसिस पे, सेम चीज़ सीनरी यहाँ पर भी चलती थी, ठीक है।
कुछ आदिवासी थे जो जो मान गए वो बाहर आके रहने लगे, ठीक है, कुछ मतलब मेन समुदाय के अंदर में शामिल हो गए, पर कुछ नहीं माने तो वो इस तरह से उनका भिड़ंत होता था। इसका अगर परिणाम देखोगे तो परिणाम क्या निकला, तो इस कानून के बाद, इस कानून के बाद में परिणाम के तौर पे ये देखा गया कि उनको हाजिरी लगाने के लिए नियमित तौर पर आना पड़ता था, ठीक है, कि वो आकर थाने में हाजिरी लगाएंगे कि वो इतनी संख्या है, हाजिरी व्यवस्था की शुरुआत की गई। साथ साथ में उन इस प्रावधान का लाभ उठाकर गांव वाले या फिर अलग अलग तरह के जो लोग होते थे, सशक्त लोग होते थे, उनका शोषण करने लगे, ठीक है, शोषण बढ़ गया, उनको प्रताड़ित करने लगे, ठीक है। तो ये भी एक चीज़ें देखा गया, शोषण की मात्रा बढ़ी। साथ साथ में क्या गया, दमनकारी नीति को, दमन जो नीति थी उसको दमनकारी नीति बोला गया कि ये दमन कर रहे हैं, पर इसके अंदर में सुधारकारी नीति को जोड़ा गया। सुधारकारी नीति क्या था, तो इनको अच्छी शिक्षा देने के लिए बाहर लाया गया, ठीक है, इनका जो निवास स्थान होता था उसको बनाया गया, रहने के लिए जगह दिए गए, ठीक है, जंगलों से अच्छा मतलब अच्छा भोजन, अच्छा जीवन देने का शुरुआत की गई, ठीक है, अलग अलग तरह की शिक्षा, अलग अलग तरह की व्यवस्था देने की शुरुआत की, की गई। तो ये सुधारवादी नीति से, ठीक है, दमनकारी नीति को जोड़ा गया, ये यहाँ पर लोगों का मानना था। इस तरह से ये पूरा चलता है, ठीक है, समझ में आया। अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाता है कि 1871 का क्रिमिनल एक्ट बताइए, ठीक है, क्रिमिनल ट्राइब एक्ट बताइए, जो भी आपका आ जाता है, तो यहाँ पे नॉर्मली जो मैंने बताया आपको किस तरह से हुआ, रीज़न क्या बना कानून लाने का, ठीक है, इसका परिणाम क्या था, और ये पूरा मतलब किस तरह का स्ट्रक्चर था, ये पूरा आप बताओगे नंबर अच्छा खासा मिल जाता है। और ये आपके लास्ट टू लास्ट ईयर ये एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ था। सारे जो टॉपिक्स मैं आपको करवाने वाला हूँ टोटल 15 से 20 टॉपिक्स हैं, ठीक है। एक वीडियो ना बनाकर अलग अलग वीडियोज़ में आपको करवा रहा हूँ जिससे आपको वो टॉपिक पर्टिकुलर अच्छे से समझ में आए। अगर कोई आपकी तरफ से मेरे लिए सजेशन हो तो आप सजेशन कर सकते हैं, और आपका क्या रिस्पॉन्स रहेगा वीडियोस पे, जो भी वीडियोस मैं डालने वाला हूँ उन रिस्पॉन्स को देखते हुए मैं आगे की वीडियोस डालूंगा। अगर आपका रिस्पॉन्स उस हिसाब से नहीं है कि नहीं देख रहे हो, बस ऐसी नॉर्मली है या फिर नई चीज़ें आ रही हैं समझ में, then I will stop that topic series, ठीक है। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं जिससे उनका भी बेनिफिट हो और MHI-06 में अच्छे नंबर ला सकें। Bye bye, take care, all the best.